हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Shankarnath education point पर। दोस्तों एक बार फिर से लेकर आया हूँ H S S C C E T exam के लिए प्रैक्टिस सेट। जानेंगे दोस्तों इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो सी ई टी एग्जाम के लिए है। यदि चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। सबसे पहले आप सभी को दोस्तों दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और अब आप सी ई टी की तैयारी में भी जुटे रहें। दिवाली के साथ साथ पाँच और छः नवंबर को आपका एग्जाम है दोस्तों। तो चलिए अपना प्रैक्टिस सेट शुरू करते हैं। उससे पहले यदि आपने टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो उसे ज्वाइन जरूर करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, युवा बंगाल आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो जो युवा बंगाल आंदोलन चलाया गया था उसके संस्थापक कौन थे? ऑप्शंस आपके हैं हेनरी विवियन डेरोजियो, मोल्डक साइमन, अब्दुल हमीद अंसारी या अब्दुल अहमद लाहौरी। इन ऑप्शन में से आपको आंसर करना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लगाइएगा दोस्तों अपने हिसाब से, जो लगाओगे उसके बाद मैं बताऊंगा उसको आप मिलान करना है कि भी आपके कितने क्वेश्चन ठीक रहे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अभी हेनरी विवियन डेरोजियो जो है ना युवा बंगाल आंदोलन के संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन है मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है ये क्वेश्चन। सिलिकॉन वैली किस शहर में है? या बहुत बारी पूछ लिया जाता है सिलिकॉन वैली के नाम से कौन सा शहर प्रसिद्ध है? तो कोलकाता, बेंगलुरु, जयपुर या फिर दिसपुर। बताना है अभी कौन कौन से। दिसपुर दोस्तों जो वो असम की राजधानी है, जयपुर आपकी दोस्तों राजस्थान की राजधानी है, और कोलकाता जो अभी वो बेंगलुरु की राजधानी है। और कोलकाता जो है ना आपकी जगह दोस्तों पश्चिमी बंगाल की राजधानी है, और बेंगलुरु जो है ना वो कर्नाटक की राजधानी है। तो इनमें से बताना है आपको भी कि कौन सी जो है ना सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप बताइएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों बेंगलुरु। बेंगलुरु को सिलिकॉन वैली कहा जाता है। सिलिकॉन की दोस्तों चिप्स वगैरह बनती हैं, चिप्स खाने की नहीं दोस्तों, चिप वगैरह जो मोबाइल फ़ोन में, कंप्यूटर में, इन सभी में जो मेमोरी कार्ड हम बोलते हैं वे हमारी जो है ना सिलिकॉन की बनती हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन अभी मानस नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? ऑप्शंस आपके हैं भाई, मानस नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? असम, केरल, बिहार या उड़ीसा। मानस नेशनल पार्क, इन ऑप्शंस में से आपको आंसर करना है। तो मानस वन्यजीव अभ्यारण्य पूछ ले दोस्तों या नेशनल पार्क पूछ ले, ये रहेगा भी असम के अंदर। असम इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मानस नेशनल पार्क। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 25 मार्च, 22 मार्च, 25 जुलाई, 25 सितंबर। तो दोस्तों विश्व जल दिवस मनाया जाता है आपका भी 22 मार्च को, ध्यान रखिएगा 22 मार्च को विश्व जल दिवस। और दोस्तों 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस। जल और थल दोनों ही 22 को मनाए जाते हैं लगातार महीनों में, ये ध्यान रखिएगा। 22 मार्च जल दिवस। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं भाई, विश्व पर्यावरण दिवस। क्योंकि दोस्तों दिवस वगैरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं सभी एग्जाम्स में। दिवस की पहले भी मैंने क्लासेज कराई हुई हैं इस यूट्यूब चैनल पर, आप देख सकते हैं दोस्तों, सर्च करोगे तो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 8 जुलाई, 5 जून, 5 सितंबर, 5 मार्च। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कीजिएगा विश्व पर्यावरण दिवस। तो 5 जून दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, जो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है 5 जून को मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन अभी, माउंट एटना ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? जो माउंट एटना ज्वालामुखी है वो किस देश में स्थित है? जो वोल्केनो अभी Mount Etna, Italy, Iraq, Kenya या फिर जापान। इन ऑप्शंस में से राइट आंसर कीजिएगा। तो आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों माउंट एटना जो ज्वालामुखी वो रहेगा भी इटली के अंदर। इटली इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन अभी विजय हजारे ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो विजय हजारे ट्रॉफी आपको बताना किस खेल से संबंधित है, क्रिकेट, हॉकी, पोलो या गोल्फ। तो विजय हजारे ट्रॉफी दोस्तों संबंधित है अभी क्रिकेट से, क्रिकेट से संबंध रहेगा विजय हजारे ट्रॉफी का। उसके बाद अगला अभी कवक विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है? कवक विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है? Mycology, cytology, nephrology, neurology. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा अभी। कवक विज्ञान का अध्ययन कहलाता है दोस्तों माइकोलॉजी। माइकोलॉजी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन अभी विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? एक दिसंबर, एक जनवरी, एक फरवरी, एक सितंबर। विश्व एड्स दिवस, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा आप भाई। आपके लिए होमवर्क है ये, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का राइट आंसर कीजिएगा। विश्व एड्स दिवस, ये आपके ऑप्शन रहेंगे। अगला क्वेश्चन अभी सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? 330 ईस्वी पूर्व, 326 ईस्वी पूर्व, 25 या फिर 300। इन ऑप्शंस में से आंसर करना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों रहेगा 326 ईस्वी पूर्व जो है सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था और 323 ईस्वी पूर्व जो है ना सिकंदर की वापस जाते हुए मृत्यु हो गई थी। अगला क्वेश्चन है भाई, कृत्रिम सैटेलाइट के अंदर व्यक्ति भारहीन महसूस करता है क्योंकि पृथ्वी के आकर्षण का बल। इसका दोस्तों सैटेलाइट विशेष डिजाइन भी आंसर तो है ना दिखाया गया है और चंद्रमा के आकर्षण बल द्वारा संतुलित होता है, यही बताएगा। तो इसका मोस्ट जो एक्यूरेटिव आंसर हो सकता है वो है दोस्तों चंद्रमा के आकर्षण के बल द्वारा संतुलित होता है। तो आपको ऐसा क्वेश्चन मिल जाए तो भी सेम टू सेम, तो आपको इसका ए आंसर लगाना, तो आपका इसका ए आंसर ठीक रहेगा, चंद्रमा के आकर्षण बल द्वारा संतुलित होता है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन अभी चर्म रोग के उपचार में प्रयोग किया जाने वाला रेडियो आइसोटोप कौन सा है? रेडियो कोबाल्ट, रेडियो सीसा, रेडियो फास्फोरस या फिर आयोडीन। रेडियो जो है ना दोस्तों चर्म रोग में, चर्म रोग के उसमें बताया दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका रहेगा अभी बताना एक बार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों रेडियो कोबाल्ट। रेडियो कोबाल्ट जो ना चर्म रोग में आपका काम आएगा। अगला क्वेश्चन अभी भारत में खोजा गया सबसे पहला और पुराना शहर कौन सा था? तो भारत में जो खोजा गया सबसे पहला और पुराना शहर कौन सा था? सिंध, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो या फिर पंजाब। तो आपको आंसर बताना इनमें से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भी हड़प्पा सबसे पुराना और पहला स्थल था जो सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल था।
मुंबई और किस शहर को 2011 tree city of the world के रूप में मान्यता दी गई है? तो इस क्वेश्चन का आंसर करना है हैदराबाद, केरल, गुजरात या महाराष्ट्र। मुंबई और किस शहर को 2021 ट्री ऑफ द वर्ल्ड के रूप में मान्यता दी गई है? तो हैदराबाद इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका भी। मुंबई और किस शहर को? तो मुंबई और हैदराबाद को 2021 की tree city of the world के रूप में मान्यता मिली है। तो ये था दोस्तों आपका प्रैक्टिस सेट। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका राइट आंसर कमेंट सेक्शन में कर देना, या फिर दोस्तों टैग करके उसको व्हाट्सएप ग्रुप में भी सेंड कर सकते हो। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। इस वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्रुप वगैरह में शेयर कर दीजिएगा, जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप है, फेसबुक ग्रुप है या फिर टेलीग्राम चैनल। दोस्तों क्योंकि आपका ही मोटिवेशन हमें अलग अलग नई अलग अलग या फिर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो प्रैक्टिस सेट कराने के लिए प्रेरित करता है। आपका भी एग्जाम है साथ में और भी दोस्तों का जिनका भी एग्जाम है उनके लिए ये वीडियो हेल्पफुल साबित हो सकती है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।